नमस्ते बच्चों जे के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम दूसरी कक्षा की एक कहानी जो कि आपके पाठ नंबर चार पे है और जिसका नाम है किसी से कहना मत। बच्चों, आपकी जो हिंदी पाठ्यपुस्तक है उसका नाम है झिलमिल और इस पाठ्यपुस्तक के पेज नंबर पंद्रह पे पाठ संख्या चार में यह कहानी है, किसी से कहना मत। तो हम देखते हैं कि इसमें किसी से क्या नहीं कहना है। तो कहानी बहुत मज़ेदार होने वाली बच्चों, आप कहानी में बने रहिए और ध्यान से सुनिए। बच्चों देखिए स्क्रीन पे एक रात की बात है। ओ बच्चों, रात की बात है, दिन की बात नहीं है, है ना। आगे क्या हुआ? टीटू अपने खेत की रखवाली कर रहा था। ओ बच्चों, टीटू एक किसान है, वह अपने खेत की रखवाली कर रहा था। हम लोग गांव में रात के समय अपने खेतों की रखवाली करते हैं ना, उसी तरह से। बच्चों यहाँ देखिए एक तस्वीर, इसमें एक हाथी है और उड़ता हुआ हाथी, आसमान से नीचे उतरता हुआ पंखों वाला हाथी। देखिए बच्चों, यहाँ लिखा हुआ है, अचानक उसे दिखा आसमान से उतरता पंखों वाला हाथी। वाह, तब तो डर गया होगा टीटू। अब देखें डरा या नहीं डरा। बच्चों बहुत अच्छा होने वाला है अभी तो। हाथी बहुत मिलनसार निकला। वह टीटू से बात करने लगा। कुछ ही देर में दोनों में दोस्ती हो गई। बच्चों कितना अच्छा ना दोस्ती हो गई उड़ने वाला हाथी के साथ। आगे क्या हुआ बच्चों? हाथी ने टीटू को बताया, हमारे यहाँ पर तो तरह तरह की मिठाइयाँ और फल होते हैं, बहुत बड़े बड़े। अच्छा, बहुत बड़े बड़े फल और बहुत बड़ी बड़ी मिठाइयाँ। बच्चों आप स्क्रीन पे ध्यान दीजिए ना, और पाठ्य पुस्तक पे भी। हाथी क्या कहता है टीटू को, हमारे यहाँ पर तो तरह तरह की मिठाइयाँ और फल होते हैं, बहुत बड़े बड़े। हमारे अंगूर तुम्हारे सेब जितने। बच्चों अंगूर देखे ना, और सेब भी देखे हैं। अंगूर सेब की तरह और सेब तरबूज की तरह।
तो बाप रे, तो बहुत बड़ा है बच्चों। तो टीटू कहता है, अरे यार, कभी मुझे भी अपने साथ ले चलो। देखिए बच्चों स्क्रीन पे सेब कितना बड़ा, फुटबॉल जितना बड़ा। बच्चों नींबू कितना बड़ा, कुमड़े जितना बड़ा। पंपकिन होता है ना कुमड़ा। बच्चों तरबूज कितना बड़ा, बड़ी सी हांडी के समान, बड़े से घड़े के समान, है ना। और अंगूर कितना बड़ा, बहुत बड़ा। तो चलिए फिर से एक बार हम लोग पढ़ लेते हैं अभी तक जो हमने कहानी में देखा। एक रात की बात है, टीटू अपने खेत की रखवाली कर रहा था। अचानक उसे दिखा आसमान से उतरता पंखों वाला हाथी। हाथी बहुत मिलनसार निकला। वह टीटू से बात करने लगा। कुछ ही देर में दोनों में दोस्ती हो गई। हाथी ने टीटू को बताया, हमारे यहाँ पर तो तरह तरह की मिठाइयाँ और फल होते हैं, बहुत बड़े बड़े। हमारे अंगूर तुम्हारे सेब जितने और हमारे सेब तुम्हारे तरबूज जितने बड़े। बच्चों पढ़ना यदि आता है तो ठीक है, नहीं तो कहानी आप सुनिए, फिर धीरे धीरे आप पढ़ना भी सीख जाएंगे। हमारे अंगूर तुम्हारे सेब जितने और हमारे सेब तुम्हारे तरबूज जितने बड़े होते हैं। टीटू ने कहा, अरे यार, कभी मुझे भी अपने साथ ले चलो। अच्छा, जब दोस्ती हो गई है तो ले ही जाएगा ना बच्चों। आप लोग भी अपने दोस्तों के साथ कहीं कहीं घूमने के लिए चले जाते हैं, लेकिन कहीं भी जाइएगा बच्चों, अपने माता पिता को बोल के जाइएगा, अकेले नहीं जाइएगा ना। तो हाथी ने हाथी ने कुछ तो कहा होगा ना। हाथी ने क्या कहा? हाथी ने कहा, ठीक है, चलो बहुत अच्छा, ठीक है कहा। अगली बार तुम्हें ले तो चलूँगा, पर किसी से कहना मत। कल ठीक इसी वक्त मिलना यहाँ पर। और हाथी उड़ गया आसमान में। चलो आगे क्या हुआ? अब टीटू से रहा न गया। ओ, ऐसा ही होता है बच्चों। वो कहते हैं ना कि किसी से ना कहना, लेकिन अपने मन की बात हम लोग किसी ना किसी से कह ही देते हैं। तो देखते हैं किसको कहता है। उसने हाथी वाली बात अपनी पत्नी बसंती को बता दी। ओहो, टीटू की पत्नी का नाम बसंती। बसंती भी टीटू के साथ जाने की जिद करने लगी। ऐसा ही होता है बच्चों घरों में। टीटू ने कहा, ठीक है तुम भी चलना, पर किसी से कहना मत।
अच्छा, ये भी कह दिया कि किसी से कहना मत। लेकिन बच्चों, बसंती से भी रहा न गया, यानी कि टीटू की पत्नी से भी रहा न गया। उसने बता दिया चाची को, चाची ने बताया चाचा को, चाचा ने दादा को, दादा ने दादी को। बच्चों, यहाँ तो लाइन लग गई आसमान घूमने वालों के लिए, ना, आसमान की सैर करने वालों के लिए। और सब के सब आसमान की सैर के लिए आ गए बाग में। देखिए बच्चों, यहाँ चित्र आप देख सकते हैं, सब आ गए हैं। हाथी आया। अच्छा, हाथी तो आया, उसने प्रॉमिस किया था, वादा किया था, तो आ गया। इतने आदमी औरतों को देखकर घबराया। अच्छा, उसने तो कहा था टीटू को, और यहाँ तो ढेर सारे लोग आ गए हैं। बच्चों, कितने लोग आ गए हैं? टीटू, बसंती, चाची, चाचा, दादा, दादी, तो छह लोग तो हैं कम से कम। तो चलिए, उसकी पत्नी ने, यानी कि टीटू की पत्नी ने उसे सभी को ले जाने के लिए मनाया। अच्छा, फिर टीटू ने पकड़ी हाथी की पूंछ, बसंती ने पकड़े टीटू के पैर। इस तरह सबके सब लटक गए एक दूसरे से पैर पकड़कर। हाथी उड़ चला आसमान में। यहाँ आप बच्चों चित्र देख सकते हैं, देख रहे हैं ना बच्चों? देख लीजिए, यहाँ पे चित्र दिया हुआ है बिल्कुल। इस चित्र में आप देख सकते हैं कि किस तरह से एक दूसरे का पैर पकड़ के उड़े जा रहे हैं। अब बच्चों यहाँ पे देखिए, यहाँ क्या-क्या लिखा हुआ है वो भी आपको समझना है, है ना? क्या-क्या लिखा हुआ है चलिए हम लोग देखते हैं बच्चों। तो यहाँ पे देखिए, ये तो हाथी है और टीटू कहाँ है? हाथी की पूंछ पकड़े हुए है। बसंती कहाँ है? ये टीटू का पाँव पकड़ी हुई है। उसके बाद ये चाची, उसके बाद चाचा, चाचा को देख रहे हैं ना बच्चों? और ये, ये हैं चाचा, ये वाले है ना, और उसके नीचे ये वाले दादा, और सबसे नीचे दादी। देख लिए बच्चों इतना सारा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ जो जो लिखा है वो भी आपको देखना है बच्चों। देखिए क्या क्या लिखा हुआ है। हाथी तो के बारे में तो कुछ नहीं लिखा हुआ है। आगे है टीटू, बसंती, चाची, चाचा, दादा, दादी। ये इन शब्दों को बच्चों आपको सीखना है। टीटू, बसंती, चाची, चाचा, दादा, दादी। अब तो सब लोग आसमान में उड़ रहे हैं बच्चों। बसंती ने पूछा, टीटू वहाँ अंगूर कितने बड़े होते हैं? सेब जितने बड़े। कौन बोला होगा? टीटू बोला, है ना? और सेब कितने बड़े? तरबूज जितने। ठीक है बच्चों, ध्यान से सुनिए। यहाँ पे लिखा हुआ है, और सेब कितने बड़े? तरबूज जितने। तरबूज कितने बड़े? बहुत बड़े। कितने बड़े? इतने बड़े, इतने बड़े। टीटू ने हाथ फैलाकर बताया। फिर क्या, सब गिरे नीचे धड़ाम धड़ाम। कोई पीठ के बल तो कोई कंधे के बल गिरा और सबके ऊपर गिरा टीटू आराम से। तो बच्चों, ये उड़ने वाले हाथी की कहानी आप लोग पढ़े, आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। आप सब अपने से भी पढ़िएगा और ध्यान से आप इस कहानी को एक दो बार सुन लीजिए और ख़ुद से पढ़ने की कोशिश कीजिए। निश्चय ही कहानी आपको अच्छी लगी होगी। लेकिन बच्चों, इस कहानी का नाम भी बड़ा अच्छा है, किसी से कहना मत, है ना? तो यदि वो किसी से नहीं कहता तो क्या होता, ये भी आपको बताना है। ठीक है बच्चों, इस कहानी को मैं यहीं पे अब समाप्त करता हूँ और आप लोग इस कहानी को बार-बार देखिएगा और अपने पाठ्यपुस्तक से भी पढ़िएगा। ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।